हेलो दोस्तों, आप सब का दुनिया सबकी में स्वागत है मेरा नाम बेपाशा है और आज मैं आप सब के लिए एक बहुत प्यारी सी कहानी लाई हूँ जिसका नाम है छिटकी उल्ली इसे लिखा है माइक फेलर ने और इसका अंग्रेशी से हिंदी में अनुवाद किया है तेजी ग्रुवर ने इसके चित्र बनाए है कनक शशी ने अब कहानी के नाम से ही तो पता चल जाता है कि इसमें एक उल्लू जरूर है आपने कभी उल्लू देखा है? शायद किसी रात खिर्की के बहार एक पीड़ पे तो बड़ी बड़ी बीली आँखी देखी हो क्या पता? शायद पंक फर्फराने की आवाज भी आई हो वो एक उल्लू हो सकता है चलिए देखते हैं आज छुटकी की जिन्देगी में क्या हो रहा है? ये छोटा सा जो उल्लू है वो जरू छुटकी होगी उसके साथ में शायद ममा हो या पापा शायद कोई बड़ा भाई बहन जब छुटकी उल्ली दो साल की होई तो उसने सवाल पूछना शुरू किया आसमान में कितने सितारे है? एक रात उसने अम्मी से पूछा बहुत से अम्मी ने जवाब दिया कितने? छुटकी उल्ली ने आसमान की और देखते हुए पूछा अम्मी मुस्कुराने लगी तम किन कर देख लो एक, दो, तीन, चार एक सो एक, एक सो दो, एक सो तीन, एक सो चार जब सुरज निकला, छुटकी तब भी गिन रही थी एक हजार एक, एक हजार तो छुटकी तो बहुत होश यार लग रही है मुझे दो साल की उमर में मुझे तो हजार तक गिनती बिल्कुल नहीं आती थी आपको आती थी कितने सितारे हैं आस्मान में? अम्मी ने पूछा इतने की मैं गिन भी नहीं सकती छुटकी ने बलके जपकाते हुए कहा फिर अपना सिर अपने पंखों में छिपा कर चट से सो गई पूरी रात गिनते गिनते वो जरूर ठक गई थी अगली रात छुटकी ने फिर आस्मान की और देखा अम्मी आस्मान उचा कितना है? बहुत उचा अम्मी बोई कितना उचा? छुटकी उल्ली ने फिर पोचा जा कर खुटी देख लो अम्मी ने गा अब छुटकी तो शायद पंक इस्तमाल कर उड़ उड़ के जान बिले आस्मान कितना उचा है पर हमारे पास तो पंक नहीं है पर क्या पता? शायद प्लेन यूज़ कर सकते है शायद हमें उस वज़े से पता चल जाए आस्मान कितना उचा है तो छुटकी उपर आस्मान कि और उड़ चली अपने पेर से बहुत उपर बादलो तक जा पहुची उसने अपने पंक जोर से फरफडाए अब वे बादलो के भी उपर उड़ रही थी लेकिन वे जितना उपर जाती आस्मान और उपर उड़ता चला जाता सुबह जब वे अपने पेर पर उतरी तो बहुत धक चुकी थी तो कितना उचा है आस्मान? अमी ने बुझा इतना उचा कि मैं उड़कर वहाँ ओची नहीं सकती उल्ली ने जवाब दिया फिर उसने अपनी आखें बंद की और सो गई बिजारी उल्ली, दो प्रशन आये मन में दोनों का ही उतर नहीं निकाल पाई आपको क्या लगता है? तीस्ता प्रशन क्या आयेगा उसके मन में? क्या इसका उतर निकाल पाईगी वो? देखते हैं अगली रात छुटकी ने समुद्र में लेरों की आवाज सुनी समुद्र में कितनी लेरे हैं? उसने अमी से पूछा बहुत से, अमी बोली कितनी? जाओ जाकर गिन लो अमी ने जवाब दिया आपको क्या लगता है? छुटकी गिन पाएगी? तो छुटकी उड़ती हुई समुद्र के किनारे आपउशी और लेरे गिनने लगी एक, दो, तीन, चार पर वे जितनी लेरे गिनती और और लेरे किनारे से टकराने लगती एक हजार एक, एक हजार दो और जब सूरज निकला उसने देखा कि समुद्र अब भी लेरों से भरा हुआ था बिचारी चुटकी, अब वो क्या करेगी उसे जोरों की नीन आ रही थी वे अम्मी के पास लोट आई तो कितनी लेरे हैं समुद्र में? अम्मी ने पूछा इतनी सारी कि मैं गिन ही नहीं सकती चुटकी आके मीचते हुए बोली अगली रात चुटकी ने अम्मी से पूछा समुद्र कितना गहरा है? बहुत गहरा कितना गहरा? अम्मी आसमान की और देखते हुए बोली लगवग उतना ही गहरा चितना उचा आसमान है मतलब इतना गहरा कि चुटकी ये भी नहीं गिन सकती चुटकी सारी रात आसमान और सितारों के बारे में सोचती रही समुद्र और लहलों के बारे में सोचती रही जो भी उसने अम्मी से सीखा था उसके बारे में सोचती रही सूरच निकलते ही छिटकी अम्मी के और मुरी मैं तुमसे प्यार करती हूँ अम्मी कितना अम्मी ने पूछा बहुत छिटकी ने एक पल सोचा और अम्मी के गले लगकर बूली आसमान जितना उचा है और समुद्र जितना घेरा मैं तुमसे उतना प्यार करती हूँ अम्मी ने अपने पंखों से छिटकी को ढाप लिया तुम कितनी बार गले लगाओगी मुझे छिटकी ने पूछा बहुत बार अम्मी ने उसे फिर गले से लगा लिया कितनी बार चितनी लहरे हैं समुद्र में चितने तारे हैं आसमान में और हमारी कहानी खतम हो गए आपको भी क्या कभी छिटकी की तरह तुन्या देख के सवाल पूशने का मन करता है मुझे तो ये कहानी बहुत अच्छी लगती है जब भी मैं ऐसे पढ़ती हूँ मेरे दिमाग में सवाल उच जाते है इतना दूर है घर के सामने जो पेड़ है उसमें पत्ते कितने है मेरा तो मन करता है घर से निकलू कुछ कदम चलू और देखू मेरे आसपास क्या है आशा है कि आपको भी ये कहानी उतनी ही अच्छी लगे जितनी मुझे लगती है और आपके भी मन में भी सारे सवाल आ जाए आपकी दुनिया के बारे में अब मैं आप सबसे अलविदा लेती हूँ बाई